नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के डिफेंस टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट सुपर सुखोई प्रोग्राम के साथ जुड़ा हुआ है। कुछ दिन पहले मैंने आप सभी को बताया था कि एचएएल की तरफ से भी रशिया के साथ एडिशनल बारह सुखोई को लेकर बातचीत किया जा रहा है, जिनको हमारे क्रैश में खराब हो गए सुखोई को रिप्लेस करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और उसमें से दो एचएएल की तरफ से अपनी टेस्टिंग फैसिलिटी के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। इसके बाद इसी दौरान ही एचएएल की तरफ से रशिया के साथ सुपर सुखोई अपग्रेड को लेकर भी बातचीत किया जा रहा था, जिसमें भारत चाहता था कि हम ज़्यादातर indian सिस्टम के साथ ही हमारे सुपर सुखोई को मॉडर्नाइज करें, जिसमें जो एवियोनिक्स होने वाला था वो कम्प्लीटली इंडिजिनस सिस्टम होने वाला था, यहाँ तक कि रडार भी यहाँ पे इंडिजिनस रडार होने वाला था। ऐसे में रशिया की तरफ से इसमें हामी भरना काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि बिना रशिया के परमिशन से हम सुखोई के जो सिस्टम है उनको indian सिस्टम से रिप्लेस नहीं कर सकते हैं। अब इसमें भी रशिया भारत को कोई विरोध नहीं कर रहा था। अब इनिशियली रशिया की तरफ से अपनी S U thirty S M upgrade package को भारत को ऑफर करने का फैसला किया गया था, जिसमें ज़्यादातर सिस्टम रशियन सिस्टम होने वाले थे और काइंड ऑफ इनको एस यू थर्टी फाइव के स्टैंडर्ड में अपग्रेड करने का प्लान किया गया था। तो सेम प्रपोजल रशिया की तरफ से भारत की एस यू थर्टी फ्लीट के लिए भी ऑफर किया गया था, लेकिन जैसे कि भारत की तरफ से रशियन अपग्रेड पैकेज के बदले इंडिजिनस सिस्टम को इस्तेमाल करने का फैसला किया गया था, तो इसमें भी रशिया सहमत था। लेकिन रशिया का ये कहना है कि अभी अगर आप सुखोई को अपग्रेड करने वाले हैं तो कम से कम इसकी इंजन को भी अपग्रेड करना चाहिए, और इसके लिए रशिया की तरफ से अपनी ए एल फोर्टी वन सीरीज के इंजन को ऑफर किया जा रहा है, जो कि एस यू थर्टी फाइव में इस्तेमाल किया जाता है। ये रशिया की फ्लैंकर सीरीज में इस्तेमाल होने वाली सबसे मॉडर्न और सबसे एडवांस इंजन होने वाली है, जिसका थ्रस्ट आउटपुट भी वर्तमान की हमारी सुखोई की एल थर्टी वन सीरीज के इंजन के मुकाबले थोड़ा बेहतर है और फ्यूल एफिशिएंसी भी थोड़ा बेहतर है। और ये इंजन पहले के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा मेंटेनेंस फ्रेंडली भी बनाया जा चुका है, यानी कि इसको मेंटेन करना आसान है और कम मेंटेनेंस की भी ज़रूरत पड़ती है। और रशिया इससे भारत को सुपर सुखोई अपग्रेडेशन प्रोग्राम में ऑफर करने की कोशिश तो कर रहा है, लेकिन फिलहाल एचएएल की तरफ से same A L thirty one series की इंजन का इसमें इस्तेमाल करने का प्लान किया गया था। लेकिन रशिया अभी एक्टिवली अपनी ए एल फोर्टी वन सीरीज के इंजन को भारत की सुपर सुखोई प्रोग्राम के अंदर पुश करने की कोशिश कर रहा है। अब इसमें रशिया को भी काफ़ी फायदा होने वाला है, क्योंकि हम उसकी इंजन खरीदेंगे तो उसको फायदा होगा ही। लेकिन अब ये ऑफर इतना बुरा भी नहीं है, क्योंकि इसके अलावा रशिया कोई भी एडिशनल रशियन सिस्टम को इस्तेमाल करने के लिए भारत को मजबूर नहीं कर रहा है। अब हमारे पास कोई अल्टरनेटिव इंजन ऑप्शन भी मौजूद नहीं जो कि एल थर्टी वन सीरीज के इंजन को रिप्लेस कर सके। तो अगर रशिया अपने तरफ से हमें एल फोर्टी वन सीरीज के इंजन को देने की कोशिश कर रहा है तो इससे मेरे हिसाब से सुपर सुखोई प्रोग्राम में शामिल करने में कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, क्योंकि वैसे भी हम सुखोई को दो हज़ार चालीस के बाद तक ऑपरेट करना चाहते हैं और अभी जब इनको मॉडर्नाइज करने की कोशिश की जाएगी तो इसमें नए इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स को भी इंस्टॉल किया जाएगा, जिनके लिए एडिशनल पावर की भी जरूरत पड़ सकता है। तो ये एक्स्ट्रा पावर की वजह से अगर हम यहाँ पे एल फोर्टी वन सीरीज के इंजन को इस्तेमाल करते हैं तो ये आसानी से पूरी पावर रिक्वायरमेंट को और थ्रस्ट रिक्वायरमेंट को पूरा कर पाएगा।
अगला अपडेट Indian Navy की तरफ से है। 2020 में Indian Navy की तरफ से यूनाइटेड स्टेट्स से दो सी गार्डियन ड्रोन्स को लीज पर लिया गया था। ये बेसिकली surveillance ड्रोन थे जिसको पिछले दो सालों से हम लोग ऑपरेट कर रहे थे। इसी बीच एडिशनल 30 प्रेडेटर ड्रोन को लेके भी खरीदने के लिए बातचीत किया जा रहा था, लेकिन वो डील इतना आगे नहीं बढ़ पा रहा है। साथ ही इसी बीच जिन दो ड्रोन्स को हमने लीज पर ले रखा था उनका लीजिंग पीरियड भी कंप्लीट हो चुका है। तो इस दौरान navy की तरफ से बताया जा रहा है कि वो इन ड्रोन्स की परफॉर्मेंस से काफ़ी खुश हैं और इनफैक्ट पिछले दो सालों में इन ड्रोन्स की तरफ से लगभग दस हज़ार घंटे की फ्लाइट आवर को पूरा किया गया था। साथ ही दो सालों में ये ड्रोन्स लगभग 14 मिलियन स्क्वायर माइल के ऊपर अपनी उड़ान भर चुके थे। अब navy तो इन ड्रोन्स को एक्वायर करना चाहता है, पर फंड्स को लेके थोड़ा दिक्कत हो रहा है, जिस वजह से भारत अभी सीधे तौर पर इन 30 प्रेडेटर ड्रोन को खरीदने के लिए नहीं जा रहा है। पर फंड्स को लेके अभी भी भारत और यूएस के बीच कोई प्रॉपर डिसीजन नहीं लिया गया है। कुछ वेपन्स को लेकर और टेक्निकल अग्रीमेंट को लेकर दोनों देश एकमत नहीं हो पा रहे हैं, उस वजह से ये डील फाइनल नहीं हो पाए। इसी वजह से अभी शायद navy की तरफ से अपनी लीज पर लिए गए दो ड्रोन्स की लीजिंग पीरियड को अभी थोड़ा एक्सटेंड करने का प्लान किया जाए, जो कि शायद अभी दो साल और एक्सटेंड किया जाएगा। अगला अपडेट ब्रह्मोस मिसाइल को लेके। आप सबको पता होगा कि ब्रह्मोस मिसाइल अभी भारत के अलावा फॉरेन कंट्रीज में भी पॉपुलैरिटी गेन करने लगा है। पहले तो फिलीपींस की तरफ से ब्रह्मोस मिसाइल के लिए ऑर्डर को प्लेस किया जा चुका है, जिसके बाद अभी कई और देश भी हैं जो कि इसको एक्वायर करना चाहते हैं। मेनली अभी साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज की तरफ से, लैटिन अमेरिकन कंट्रीज की तरफ से और अफ्रीकन कंट्रीज की तरफ से भी ब्रह्मोस मिसाइल को खरीदने के लिए इंटरेस्ट दिखाया जा रहा है। इसी बीच अभी वियतनाम में चले डिफेंस एक्सपो के दौरान भारत की तरफ से अपनी सभी मेजर डिफेंस इक्विपमेंट जिनको एक्सपोर्ट करने का प्लान किया जा रहा है उनको वहां पर डिस्प्ले किया गया था। इसमें ब्रह्मोस एरोस्पेस की तरफ से अपने एक सेटअप को वहां पे इंस्टॉल किया गया था और जैसे कि पहले से उम्मीद था कि ब्रह्मोस मिसाइल वियतनाम की विश लिस्ट में मौजूद है, तो इस दौरान वियतनाम की डिफेंस सर्विस के टॉप लेवल के ऑफिसर्स की तरफ से इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हासिल करने की कोशिश किया गया था और ब्रह्मोस एरोस्पेस की तरफ से दिए गए स्टेटमेंट के मुताबिक अभी वियतनाम शायद इसको एक्वायर करना चाहता है, लेकिन वियतनाम यहाँ पर ब्रह्मोस की लैंड बेस्ड वेरिएंट में नहीं बल्कि इसकी एयर लॉन्च्ड वेरिएंट को खरीद सकता है, जिसको खास करके सुखोई से फायर किया जा सकता है। अब पहले से ही भारत की तरफ से सभी सुखोई ऑपरेटर के लिए ब्रह्मोस की एनजी वेरिएंट को और एयर लॉन्च्ड वेरिएंट को ऑफर किया जा चुका है। अब ऐसे में ब्रह्मोस को फायर करने के लिए जो एक्स्ट्रा मॉडिफिकेशन सुखोई में करने की जरूरत पड़ने वाली है तो उसको एच एल प्रोवाइड करने वाला है, जो कि आगे चल के ब्रह्मोस की एयर लॉन्च्ड वेरिएंट के ऑपरेटर को सर्विस प्रोवाइड कर सकता है। और वियतनाम की तरफ से भी करीब 35 के आसपास एस यू थर्टी और एस यू ट्वेंटी सेवन जैसे एयरक्राफ्ट को ऑपरेट किया जा रहा है, जिनको एच एल के मुताबिक ब्रह्मोस को कैरी करने के लिए मॉडिफाई किया जा सकता है। तो इस वजह से अभी वियतनाम की तरफ से ब्रह्मोस की एयर लॉन्च्ड वेरिएंट को एक्वायर करने के बारे में सोचा जा रहा है।
अगला अपडेट indian आर्मी की तरफ से है। अभी आर्मी की तरफ से दिए गए कुछ स्टेटमेंट्स के मुताबिक भारत और china की बॉर्डर एरिया में अभी आर्मी की तरफ से surveillance को और भी मजबूत करने का प्लान किया जा रहा है और इस वजह से अभी पूरे भारत और china की बॉर्डर पर निगरानी रखने के लिए इस रीजन में अपनी surveillance ड्रोन्स की एक्टिविटी को बढ़ाने का फैसला किया जा रहा है। अब अभी भी हमारे पास सर्चर, हेरॉन जैसे ड्रोन मौजूद है जिनको रेगुलर बेसिस पर ऑपरेट किया जाता है और surveillance के लिए इसको डिप्लॉय किया जाता है, लेकिन इनकी तादाद को भी बढ़ाने का फैसला किया जा रहा है और एग्जिस्टिंग ड्रोन्स को मॉडर्न सैटकॉम सिस्टम यानी कि सैटेलाइट कम्युनिकेशन सिस्टम से इक्विप करने का प्लान भी किया जा रहा है। इसमें आर्मी का कहना है कि वो अभी जिन नए ड्रोन्स को एक्वायर करना चाहते हैं उसमें कम से कम 48 घंटे तक ऑपरेट करने की एंड्योरेंस होना चाहिए। इसके बाद प्रोजेक्ट चीता के अंदर भी हेरॉन टीपी ड्रोन्स को वेपनाइज करने की कोशिश किया जा रहा है। साथ ही अभी अदानी डिफेंस की तरफ से मिली कुछ रिपोर्ट के मुताबिक indian आर्मी की तरफ से भी अदानी डिफेंस की तरफ से मैन्युफैक्चर किए जाने वाले Hermes-450 सीरीज के ड्रोन्स को खरीदने के लिए बातचीत किया जा रहा है और इनफैक्ट इन ड्रोन्स को अभी यूजर ट्रायल के लिए भी आर्मी को दिया जा चुका था। इनको मेनली pakistan की बॉर्डर में अभी डिप्लॉय करने की प्लानिंग किया जा रहा है। ये एक surveillance ड्रोन है जिसमें दो डिफरेंट टाइप की पेलोड ऑप्शन को दिया जा रहा है और मिशन के हिसाब से इनको चेंज किया जा सकता है। ये ड्रोन्स लगभग 18,000 फीट की ऊंचाई में ऑपरेट कर सकते हैं और इनकी एंड्योरेंस की बात करें तो करीब करीब 17 घंटे के आसपास होने वाली है। फिलहाल इसको आर्मी की तरफ से खरीदा जाएगा नहीं, इसको लेके थोड़ा डिबेट चल रहा है क्योंकि सेम कैटेगरी के अंदर अभी एक और ड्रोन है जिसको डीआरडीओ की तरफ से डेवलप किया जा रहा है, जिसे आप आर्चर यूएवी के नाम से जानते हैं। बस फर्क इतना है कि आर्चर यूएवी की बात करें तो ये surveillance के अलावा स्ट्राइक मिशन को भी कर सकता है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।